बच्चों जय हिंद। इस वीडियो में हम बात करेंगे कक्षा दसवीं के गणित विषय में नवंबर माह में आने वाले संभावित असाइनमेंट के संबंध में। देखिए, नवंबर माह में आपको यूनिट तीन और यूनिट चार वाणिज्य गणित और त्रिकोणमिति के भाग से प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें बैंकिंग एवं कराधान और दूसरा आपका पाठ होगा अध्याय नौ त्रिकोणमिति समीकरण एवं सर्वसमिकाओं से। तो चलिए हम सबसे पहले आज इस वीडियो में वाणिज्य गणित यानी कि बैंकिंग एवं कराधान अध्याय आठ के पाठ से कौन-कौन से प्रश्न संभावित पूछे जा सकते हैं इसके बारे में चर्चा करेंगे और अगले वीडियो में हम बात करेंगे त्रिकोणमिति यानी कि अध्याय नौ त्रिकोणमितीय समीकरण एवं सर्वसमिकाओं में से कौन-कौन से प्रश्न संभावित तौर पर पूछे जा सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए, पहला संभावित प्रश्न है, वसीम ने पंजाब नेशनल बैंक में दो सौ रुपये प्रति माह की दर से पाँच वर्ष के लिए आवर्ती जमा खाता खोला। यदि ब्याज की दर छः प्रतिशत वार्षिक हो तो पाँच वर्ष पश्चात उसे कितनी धनराशि प्राप्त होगी? ये पहला संभावित प्रश्न है। इसको कैसे हल करना है देखते हैं। आइए अब इस सवाल को हल करते हैं, लेकिन उससे पहले आपको बता दें बच्चों कि आवर्ती जमा खाता का मतलब होता है ऐसी खाता जिसमें हम नियमित रूप से अपनी राशि जमा करते हैं। इस खाता को कम से कम तीन महीने या अधिकतम दस वर्ष के लिए खोला जा सकता है और इसमें जो बचत खाता होता है उससे ज़्यादा हमको ब्याज प्राप्त होता है। तो ज़्यादा ब्याज कमाने के लिए हम आवर्ती या इसको अंग्रेजी में रिकरिंग अकाउंट भी कहते हैं, उसको खोला जा सकता है। तो देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है, यहाँ मूलधन P बराबर दो सौ रुपये दिया हुआ है। देखिए N यानी समय आपको कितने वर्ष दिया गया, पाँच वर्ष। एक वर्ष में बारह महीने होता है, इसलिए हमने बारह से गुना कर दिया गया है। बारह से गुना इसलिए किए हैं क्योंकि यहाँ पर प्रत्येक महीना दो सौ रुपया जमा किया जा रहा है। तो कुल कितने माह हो गए जमा, साठ माह। और आर यानी कि यह दर आपको दिया हुआ है छह प्रतिशत। अब बच्चों सूत्र है इसके लिए, ब्याज बराबर क्या होगा, मूलधन गुना दर बटे सौ गुना एक बटे बारह और फिर बड़ा ब्रैकेट में आप लिखेंगे एन, एन धन एक बटे दो। इस सूत्र से हम इस सवाल को हल करेंगे। यहाँ पर एन की जगह कहीं कहीं पर टी भी लिखा हुआ मिलता है, तो टी का मतलब भी समय है और एन का मतलब भी समय है, लेकिन यहाँ पर हम इस पार्ट को हल करते समय यहाँ एन लिखें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब चलिए जो जो मान यहाँ पर दिया गया है उसको हम यहाँ पे रख देते हैं। P बराबर कितना दिया है दो सौ, दो सौ गुना आर कितना है छः बटे सौ गुना एक बटे बारह, एन कितना है यहाँ पर देखिए साठ, साठ माह है। आपको हमेशा वर्ष को यदि प्रति माह जमा किया जा रहा है तो इस प्रकार से लिखना होगा, साठ धन एक बटे दो आगे इसको हल करेंगे। यदि सूत्र आपको पता है तो फिर सवाल को हल करने में कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो चलिए यहाँ पर इसको दोनों शून्य को यहीं पर काट देते हैं। ये हो गया दो गुना छः बटे एक गुना एक बटे बारह, और यहाँ पर देखिए दो कट जाएगा, ये हो जाएगा तीस। तो हम इसको लिखेंगे तीस और साठ धन एक इकसठ, दो तो कट गया है। अब ये देखिए यहाँ पर छः दूनी बारह होगा, ये छः दूनी बारह गुना एक बटे बारह, और यहाँ पर इसको गुना कर देंगे तीन एकम तीन, तीन छः अट्ठारह और एक शून्य लगेगा। ठीक है, ये हो गया। अब देखिए बारह बारह कटेगा, क्या बचेगा एक, यानी कि एक गुना अट्ठारह सौ तीस बराबर ही हो जाएगा अट्ठारह सौ तीस रुपये। ये क्या है, ब्याज है, इंटरेस्ट है। क्या है ये, ब्याज है। ठीक है, अब क्या बोला गया है, प्रश्न पढ़िए। नीचे बोला गया यदि ब्याज की दर छह प्रतिशत वार्षिक हो तो पाँच वर्ष पश्चात उसे कितनी धनराशि प्राप्त होगी। तो ये तो हो गया भैया हमारा ब्याज, लेकिन पैसा कितना जमा किया है वो, तो यहाँ पर देखिए साठ महीने तक जमा किया है और कितना कितना जमा किया है, प्रति महीना दो सौ रुपये। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, कुल जमा राशि लिख लेंगे, वसीम द्वारा कुल जमा राशि बराबर क्या हो जाएगा, साठ गुना दो सौ रुपये। तो साठ गुना दो सौ रुपये कितने, छः दूनी बारह, बारह हजार रुपये। बारह हजार रुपये वसीम ने जमा किया है बैंक में और उसका ब्याज कितना बना है, एक हजार आठ सौ तीस। दोनों को जोड़ देते हैं हम। अतः बैंक द्वारा कुल प्राप्त राशि बराबर हो जाएगा बारह हजार धन एक हजार आठ सौ तीस रुपये। तो इसको क्या करेंगे, जोड़ देंगे तो हो जाएगा तेरह हजार आठ सौ तीस रुपये। तेरह हजार आठ सौ तीस रुपये जो राशि है वो वसीम को पाँच साल के बाद प्राप्त होगी। इस प्रकार से आप इस सवाल को हल करेंगे। आइए अब नवंबर माह के असाइनमेंट के लिए संभावित दूसरा सवाल देखते हैं। पद्मनी ने जिला सहकारी बैंक में सौ रुपये प्रति माह का दस वर्ष के लिए आवर्ती जमा खाता खोला। देखिए रिकरिंग अकाउंट खोला गया है दस वर्ष के लिए, ये अधिकतम समय है जितने के लिए हम रिकरिंग अकाउंट खोल सकते हैं। प्रति माह कितना जमा किया जा रहा है, सौ रुपया।
यदि इन्हें बैंक द्वारा ब्याज की राशि तीन हजार पच्चीस रुपये प्रदान की जाती है, दस साल में तीन हजार पच्चीस रुपये प्रदान की जाती है, तो ब्याज की दर कितने प्रतिशत वार्षिक होगी, ये हमको ज्ञात करना है। अब बच्चों दिया क्या क्या है हम यहाँ पे लिख लेते हैं। यहाँ मूलधन बराबर दिया हुआ है सौ रुपये प्रति माह जमा किया जा रहा है। किस्तों की संख्या कितनी है, एन बराबर, यानी कि एन बराबर है बारह गुना दस, यानी कि एक सौ बीस किस्त, एक सौ बीस माह तक वो जमा कर रहे हैं। ये भी समय में भी इसको ले सकते हैं और किस्त की संख्या भी हम इसको बोल सकते हैं, इसीलिए हम यहाँ पर एन का प्रयोग करते हैं, याद रखिएगा। तो बारह गुना दस बराबर एक सौ बीस। बारह कहाँ से आया, एक महीने में बारह, एक साल में बारह माह होता है और दस साल तक पैसा जमा करेंगे वो, इसलिए हम एक सौ बीस माह यहाँ पर निकाल लिए हैं। ब्याज दिया हुआ है आपको तीन हजार पच्चीस रुपये, आपको ज्ञात करना है दर, तो हम सूत्र वही लगाएंगे। चलिए, ब्याज आई बराबर क्या होगा, मूलधन यानी पी गुना आर बटे सौ गुना एक बटे बारह, फिर बड़ा ब्रैकेट हम लगाएंगे यहाँ पर एन, एन धन एक बटे दो। इस सूत्र से हमको हल करना है, ठीक है। तो ये सूत्र आप याद रखिएगा, ऐसे सवाल हल करते समय आपका काम आएगा। अब देखिए बच्चों, यहाँ पर P आपको दिया हुआ, चलो मान रखते हैं, P कितना दिया हुआ है सौ, I कितना दिया हुआ है आपको देखिए तीन हजार पच्चीस, R कितना दिया हुआ है ये तो हमको ज्ञात करना है, नीचे भी सौ है, गुना एक बटे बारह, एन कितना है एक सौ बीस, और एन धन एक कितना होगा एक सौ बीस धन एक बटे दो। जो जो कटेगा हम यहीं पर काट लेंगे। देखिए सौ सौ कट जाएगा, यहाँ पर आएगा कितना इधर तीन हजार पच्चीस बराबर आर बटे बारह, और यहाँ क्या होगा ये आर यहाँ पे आ जाएगा बारह, फिर एक सौ बीस को हम भाग देंगे, यहाँ पर साठ बढ़ जाएगा, तो साठ गुना एक सौ बीस और एक कितना होगा एक सौ इक्कीस। ये हमारा सरल हो गया। अब क्या करेंगे, इसको आगे हल करते हैं। तीन हजार पच्चीस बराबर, अब देखिए यहाँ पर ये कट जाएगा बारह एकम बारह और बारह पंचे साठ, तो ये हो जाएगा आर पाँच गुना एक सौ इक्कीस। हम इसको काट गुना क्यों नहीं कर रहे हैं अभी ये बताएंगे, क्योंकि इधर आएगा तो हम इसको हल करेंगे। अब हम इसको लिख सकते हैं बच्चों यहाँ पर आर बराबर ये पूरा उठ के इसके नीचे आ जाएगा तीन हजार पच्चीस के, तो ये हो जाएगा पाँच गुना एक सौ इक्कीस। अब चलिए पहले पाँच से इसको काटेंगे, पाँच एकम पाँच, पाँच छः का तीस, दो शून्य बार में भाग जाएगा, दो शून्य शून्य, फिर पच्चीस हो जाएगा, पाँच पंचे पच्चीस। अब ये हो गया हमारा छः सौ पाँच बटे एक सौ इक्कीस। इसको हल करेंगे तो ये एक सौ इक्कीस पंचे हो जाएगा छः सौ पाँच, तो ये पाँच बार में भाग चला गया, यानी उत्तर आया हमारा पाँच प्रतिशत। तो आर बराबर क्या आया, पाँच प्रतिशत, आर बराबर पाँच प्रतिशत, ये हमारा आंसर है। इसी प्रकार से आप इस सवाल को हल कर सकते हैं। यदि इस प्रकार के और भी सवाल आए तो भी उसको आप ऐसे ही हल करेंगे। आइए अब देखते हैं नवंबर माह के लिए संभावित तीसरा प्रश्न। ये प्रश्न है, राम ने बीस हजार रुपये दो वर्ष के लिए सावधि जमा खाता में जमा कराया। यदि ब्याज की दर छह प्रतिशत वार्षिक हो तथा ब्याज छमाही संयोजित होता है तो नियत तिथि पश्चात मिलने वाली धनराशि कितनी होगी। अब बच्चों यहाँ पर सबसे पहले समझ लेते हैं हम कि सावधि जमा खाता क्या होता है। सावधि जमा खाता को हम अंग्रेजी में फिक्स्ड डिपॉजिट भी कहते हैं। यह तीन महीने के लिए या फिर साल साल भर के लिए भी लिया जा सकता है, आप पाँच साल के लिए भी जमा करा सकते हैं। इसमें ब्याज ज़्यादा मिलता है और साथ ही साथ ये भी है, आपके पास अच्छा खासा अमाउंट है तो उसको आप साधारण खाता में ना रख के यदि फिक्स्ड डिपॉजिट करा देते हैं पैसे के तो आपको ज़्यादा ब्याज मिलेगा। चलिए देखते हैं इसको हल कैसे करेंगे। देखिए यहाँ मूलधन बराबर पी बराबर आपको दिया हुआ है बीस हजार रुपये, बीस हजार रुपये को फिक्स कराया गया है। समय कितना है, एन बराबर दो वर्ष यानी कि चार छमाही। क्यों छमाही हम निकालें, क्योंकि यहाँ पर बोला गया है कि ब्याज छमाही संयोजित होता है, तो दो साल में कितने छमाही होगा, एक साल में दो छमाही और दो साल में चार छमाही, तो हमने यहाँ पर चार छमाही लिख दिया है। दर कितना दिया हुआ है आपको, छह प्रतिशत वार्षिक, यानी वार्षिक छह प्रतिशत, साल भर में छह प्रतिशत ब्याज मिलेगा, तो छह माह में कितना मिलेगा, तीन प्रतिशत। ये हम यहाँ पर निकाल के रख लिए हैं। अब बच्चों मिश्र धन हमको निकालना है, तो मिश्र धन का सूत्र होता है मिश्र धन ए बराबर सूत्र क्या है, पी यानी मूलधन गुना एक धन दर बटे सौ और पूरे के घात होगा यहाँ पर एन। इस सूत्र से हम सवाल को हल करेंगे। चलिए मान रखते हैं, ये हमको ज्ञात करना है, तो हम यहाँ पी लिखेंगे बीस हजार और एक धन आर कितना है आपका तीन प्रतिशत है ना, आर है तीन बटे सौ, एन कितना है चार, चार छमाही है इसलिए एन यहाँ पर चार होगा। आप दो नहीं लिखेंगे, हम यहाँ पर चार निकाल चुके हैं, चार छमाही, इसलिए चलिए आगे इसको हल करते हैं। ये सौ यहाँ पर गुना होगा, सौ एकम सौ, एक सौ तीन, ये हो जाएगा। ये सौ एक के साथ गुना होगा, सौ एकम सौ, जुड़ेगा तीन तो हो जाएगा एक सौ तीन बटे सौ पूरे घात चार। अब एक कटेगा नहीं चूंकि यहाँ पर, इसलिए हम इसको अलग अलग करना पड़ेगा। बीस हजार गुना एक सौ तीन गुना एक सौ तीन, पूरा लिखना पड़ेगा चार बार, एक सौ तीन गुना एक सौ तीन बटे इसको हम लिखेंगे सौ गुना सौ गुना सौ गुना सौ। ये कहाँ से आया? ये देखिए घात चार लिखा हुआ है तो चार बार एक सौ तीन लिखेंगे ऊपर में और चार बार नीचे में सौ लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पर कटने की संभावना कम है, एक सौ तीन और सौ तो कटेगा नहीं, इसलिए हम इसको अलग अलग लिख लिए। हम देखिए यहाँ पर एक शून्य दो शून्य, यहाँ पर दो शून्य काट देंगे, यहाँ पर फिर एक शून्य दो शून्य, यहाँ फिर दो शून्य काट देंगे। अब हमारे पास नीचे में बच गया सौ गुना सौ और ऊपर में पूरा बचा हुआ, यहाँ पर दो भी बचा हुआ, इसको लिख लेते हैं यहाँ पर दो गुना एक सौ तीन गुना एक सौ तीन गुना एक सौ तीन गुना एक सौ तीन बटे, इसको दोनों गुना कर देते हैं आपस में, एक और चार शून्य। ठीक है यहाँ तक। अब देखिए बच्चों, हमको इस पूरे को गुना करना है आपस में और कोई चारा नहीं हमारे पास, कहीं कटने वाला नहीं है, इसलिए हमको पूरा का पूरा गुना करना है। ऐसे प्रश्नों का आप बार बार अभ्यास करेंगे तो आपको उत्तर ही पता रहेगा कि उत्तर कितना आता है। और यही सवाल यदि आपको वार्षिक परीक्षा में पूछा गया तो यदि आप अभ्यास किए रहेंगे तो आप जल्दी से बना पाएंगे, नहीं तो आपको पूरा गुना करते बैठे रहना पड़ेगा, आपका समय बर्बाद होगा, इसलिए आप अभ्यास करते रहें। चलिए आप भी इसको गुना कीजिए, हम भी गुना कर रहे हैं। ये आ रहा है हमारा उत्तर यहाँ पर ग्यारह करोड़ पच्चीस लाख पचास हजार आठ सौ इक्यासी बटे दस हजार। अब इसको एक बार और गुना कर लेते हैं हम, इसको जस्ट डबल करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये बाईस करोड़ इक्यावन लाख एक हजार सात सौ बासठ बटे दस हजार। अब इससे आप भाग देंगे तो मालूम है कितना आएगा आपको, चूंकि नीचे चार शून्य है इसलिए यहाँ पर एक दो तीन चार अंक के बाद दशमलव लगेगा और ये आ जाएगा बाईस हजार पाँच सौ दस दशमलव एक सात छः दो, ये दशमलव बन जाएगा। या हम इसको पढ़ेंगे बाईस हजार पाँच सौ दस रुपये एक सात छः दो पैसे आपको ब्याज के रूप में मिलेंगे। तो ये टोटल आपका ये जो है वो मिश्र धन है। बीस हजार आपका मूलधन था, उसमें दो हजार पाँच सौ दस रुपये ब्याज जुड़ेगा और आपको अंत में सभी राशि बैंक द्वारा प्रदान की जाएगी। तो इस प्रकार से इस सवाल को आपको हल करना है। और चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। आइए अब देखते हैं असाइनमेंट नवंबर के लिए संभावित प्रश्न क्रमांक चार। ये है, मोहन ने कृषि विकास बैंक में पचास हजार रुपये दो वर्ष के लिए सावधि जमा खाते में जमा किए। यदि ब्याज की दर दस प्रतिशत वार्षिक हो तथा ब्याज प्रति छमाही बाद संयोजित किया जाता हो तो परिपक्वता पर बैंक उसे कितनी धनराशि देगा? ये हमारा चौथा सवाल है। अब देखिए, मोहन कृषि विकास बैंक में कितना जमा किया हुआ है? पचास हजार रुपये जमा किया हुआ है। कितने साल के लिए जमा किया हुआ है? दो साल के लिए जमा किया हुआ है। सावधि जमा खाता के बारे में हम आपको पिछले प्रश्न में बता ही चुके हैं। स अवधि यानी कि फिक्स डिपॉजिट, जिसको हम एफडी भी कहते हैं, जिसमें बहुत ज़्यादा ब्याज मिलते हैं। जैसे जैसे समय को आप बढ़ाएंगे, दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल, दस साल के लिए यदि आप फिक्स कराते हैं पैसा तो आपको अधिक ब्याज उसमें मिलता है। अब आपको बताना है कि आखिरी में परिपक्वता राशि बैंक उसको कितनी देगी। तो यहाँ पर देखिए, पी बराबर है पचास हजार रुपये, दर दस प्रतिशत वार्षिक है, यानी कि छमाही कितना हो जाएगा? पाँच प्रतिशत छः महीने के लिए। समय आपको दो वर्ष दिया हुआ है, चूंकि छमाही संयोजित किया जा रहा है ब्याज, इसलिए वो कितने छमाही हो जाएगा? चार छमाही। एक वर्ष में दो छमाही तो दो वर्ष में चार छमाही। अब इसको हमको सूत्र में मान को रखना है। मिश्र धन का सूत्र क्या है? मिश्र धन ए बराबर क्या होगा? मूलधन यानी पी गुना एक धन आर बटे सौ पूरी घात एन। इस सूत्र से हम इस सवाल को हल करेंगे। तो चलिए लिखते हैं। यहाँ पर पी कितना दिया हुआ है आपको? पचास हजार लिख दीजिए, पचास हजार। और यहाँ पर एक धन आर कितना है? वहां पर दस परसेंट दिया है ना, लेकिन धोखा से आप दस परसेंट ना लिखिएगा क्योंकि पांच लिखेंगे हम, क्योंकि छमाही कर रहे हैं यहाँ पर। तो ये हो गया। यहाँ एन कितना निकाले हम? चार। कितना निकाले हैं? चार। चार छमाही के लिए हम निकाल रहे हैं। तो चलिए इसको हल कर लेते हैं। अब ये आगे यहाँ पर जाएगा पचास हजार, ये सौ एकम सौ, एक सौ पाँच हो जाएगा, एक सौ पाँच बटे सौ, ये हो गया चार। अब ये कट जाएगा यहाँ पर पाँच से काटेंगे, पाँच इक्कीसम एक सौ पाँच और पाँच बीसम सौ। अब इसको अलग अलग करके लिख लेते हैं। पचास हजार, इसको चार बार लिखेंगे, इक्कीस गुना इक्कीस गुना इक्कीस गुना इक्कीस बटे बीस गुना बीस गुना बीस गुना बीस, ये ठीक है। अब चलिए इन दोनों गुना करते हैं, ये हो जाएगा पचास हजार, इक्कीस गुना इक्कीस होगा चार सौ इकचालीस गुना चार सौ इकचालीस बटे चार सौ गुना चार सौ, इन दोनों गुना करेंगे, इन दोनों गुना करेंगे, ये हो गया। यहाँ पर काट देते हैं शून्य को, एक दो एक दो एक दो एक दो, शून्य कट गया, ये हो जाएगा पाँच, चार सौ इकचालीस गुना चार सौ इकचालीस बटे सोलह। अब इसको हल करेंगे तो इस प्रकार से आएगा, लिख सकते हैं इसको। आगे हल करेंगे, इन पूरे को हम गुना करेंगे आपस में, तो ये आ जाएगा नौ सात दो चार शून्य पाँच, नौ लाख बहत्तर हजार चार सौ पाँच बटे सोलह। अब इसको हल करेंगे हम, सोलह से कटाएंगे तो ये हो जाएगा साठ हजार सात सौ पचहत्तर दशमलव तीन एक रुपये। इस प्रकार से मोहन को दो वर्ष पश्चात परिपक्वता राशि मिलेगी साठ हजार सात सौ पचहत्तर दशमलव तीन एक रुपये। यही हमारा आंसर है। इस प्रकार से आपको सभी सवालों को हल करना है, बार-बार अभ्यास करना है। आप अध्याय 8 और अध्याय 9 के सवालों को हल करेंगे। दोनों अध्याय से वार्षिक परीक्षा में अध्याय 8 से 7 नंबर का प्रश्न आएगा और अध्याय 9 से 11 नंबर का प्रश्न आएगा, यानी कुल मिला के इस 3 और 4 यूनिट से 18 नंबर का प्रश्न वार्षिक परीक्षा में पूछा जाएगा। इसलिए हम उम्मीद करते हैं कि आप अध्याय 8 और अध्याय 9 का बार-बार अभ्यास करेंगे, सवालों को हल करेंगे और अपने लिए एक आसान रास्ता तैयार करके रखेंगे परीक्षा के लिए। तो मिलेंगे अगले वीडियो में अध्याय 9 के साथ। तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद।